हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम class 9th ncert maths के चैप्टर 11 जो कि है हमारा construction, इस चैप्टर के construction 3 11.3, ये construction बेसिकली आपका आपके थ्योरम्स हैं जो कि आपको इन चैप्टर्स में पढ़ने हैं। इस चैप्टर में उस थ्योरम्स के नेम को ही construction दे दिया गया है क्योंकि आपका चैप्टर ही किसका है, कंस्ट्रक्शंस का है। तो यहाँ पर चैप्टर, आज इस चैप्टर का तीसरा construction हम देखेंगे क्या है construction, इसको सॉल्व करते हैं, प्रूफ करते हैं इसको। मतलब to construct an angle of 60 degree at the initial point of a given ray. सबसे पहले तो ये रे क्या होता है आपको पता है, एक लाइन जिसमें स्टार्टिंग पॉइंट तो होगा, इनिशियल पॉइंट तो होगा, इनिशियल मतलब starting point, but ending point नहीं होगा, ये होता है आपका रे। इस रे पर आपको इसके इनिशियल मतलब स्टार्टिंग पॉइंट पर एक 60 डिग्री का एंगल बनाना है। कैसे बनाएंगे, मैंने इंट्रोडक्शन video में, में भी इसको बना बता रखा है, पर वहाँ पर मैंने इसको प्रूफ नहीं किया था, तो आज इसका हम प्रूफ भी देखेंगे। तो ये सब थोड़ी सी थ्योरी है, स्टेप्स टू कंस्ट्रक्ट, ये सब मैंने आपके ncert बुक से ही उठाया है, जिससे आपको ये ना लगे कि कहाँ से पढ़ा रहे हैं, कैसे पढ़ा, तो ये पूरा आपके ncert के करिकुलम के हिसाब से ही हम चल रहे हैं, ठीक है। तो इसको आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको इसमें जो कुछ लिखा है उसका निचोड़ आपको बता देता हूँ, कैसे क्या-क्या लिखा है, ठीक है। देखिए, एक रे ले लीजिए, इसको कोई नेम दे देते हैं, मान लीजिए ए बी, रे ए बी, ठीक है। इसके इनिशियल पॉइंट पर हमको बनाना है। इनिशियल पॉइंट क्या होगा, पॉइंट ए। कंपास लीजिए, कंपास को ओपन करिए एक रेडियस का, कोई सा भी रेडियस आप ले लीजिए, छोटा बड़ा, बहुत बड़ा भी मत लीजिएगा, बहुत छोटा भी मत लीजिएगा, अपने हिसाब से जिसमें आप कंफर्टेबल हो। कंपास के निडल को यहाँ पर रखेंगे पॉइंट ए पर और कुछ इस तरीके से एक आर्क लगाएंगे, ये आर्क, ठीक है। आर्क लगाने पर आपका ए बी जब इंटरसेक्ट जहाँ पर होगा, इस पॉइंट को कोई नेम दे दीजिए, क्योंकि प्रूफ जब करेंगे तो हमें नेम्स की मदद लेनी होगी, ठीक है। इसके बाद सेम आर्क से, same arc sorry same radius, अब आप रेडियस अपने कंपास का चेंज नहीं कर सकते, सेम रेडियस से पॉइंट सी पर रखकर यहाँ पर एक आर्क लगाएंगे और अब आपका इस तरीके से दूसरे रे से इसको इस तरीके से जब ज्वाइन करेंगे तो ये जो आपका बनेगा ना, ये 60 डिग्री का बनेगा। इसको भी हम नेमिंग कर देते हैं, ये पूरा आपका 60 डिग्री का बनेगा, ठीक है।
समझ में आया यहाँ तक? बहुत ही इजी सा है। <coughs> सॉरी, बहुत ही इजी सा है। अब इसको बारी आती है प्रूफ करने की। प्रूफ कैसे करेंगे, तो छोटा सा यहाँ पर एक construction है, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ। construction क्या है, ज्वाइन डीसी, डीसी को ज्वाइन कर दीजिए। construction में आपको ये इतना करना होगा, डीसी को आपको ज्वाइन करेंगे स्ट्रेट लाइन। तो जब आप इसे ज्वाइन करेंगे ना, तो यहाँ पर आप जानते हैं क्या बनेगा आपका, ए बी, सॉरी ए बी नहीं, A C equal D C equal A D मिलेगा। मिलेगा क्यों, जरा ये तो बता दीजिए सर, ये होगा कैसे, मिलेगा क्यों, ज़रूरत क्या है इसकी? तो एंगल्स नहीं, arcs, arcs of same radius, same radius. जो आर्क आपने लगाए हैं, ये बताइए पूरे फिगर को बनाने में, पूरे एंगल को बनाने में कहीं पर अपने आपने रेडियस चेंज किया कंपास का? नहीं किया ना। तो सेम रेडियस के आर्क लगे हैं, रेडियस सेम है, डिस्टेंस भी तो सेम होगा, <coughs> सॉरी लेंथ भी तो सेम होगा। तो ये तीनों आपके भाई इक्वल हो जाएंगे। क्या बन जाएगा, therefore triangle ADC is an equilateral triangle. ठीक है, ये आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा। और आपको पता है कि angles of equilateral triangle are कितने के होते हैं, 60 डिग्री के ही होते हैं ना। देयरफॉर आर ऑल, सारे एंगल्स 60 डिग्री के होते हैं। देयरफॉर एंगल DAC या CAD इक्वल 60 डिग्री। ठीक है, प्रूफ हो गया। तो उम्मीद है ये construction आपको अच्छे से समझ में आया हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते के <coughs> सॉरी मिलते किसी और नए video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप बने रहें हमारे साथ।